हाई फ्रेंड्स के लिए हम 10-15 हरी मिर्च लेकर इन्हें स्प्लिट करके इसके सीट्स रिमूव कर देते हैं और अब थोड़े पानी में हम आधा चम्मच नमक डालकर हरी मिर्च को इसका तीखा पन हटाने के लिए 5-7 मिनट बॉइल कर लेते हैं फ्रेंड्स अब हम बेसन का घोल और मिर्च के स्टफिंग के लिए आलू का मसाला तयार कर लेंगे मैं आपको बता दू ये दुनों चीजे हमने जैसे ब्रेड पकोड़े के लिए बनाई थी वही सेम मेथड है तो बेसन के घोल के लिए एक बोल में हम एक कटोरी बेसन इसमें आधा चमच नमक, चोथाई चमच मिर्च पावडर, चोथाई चमच सौफ, एक चुटकी हीम और एक चुटकी मीठा सोडा डाल कर दीरे दीरे पानी डालते हुए एक डायरक्शन में घुमाते हुए हम इसका गोल तयार कर लेते हैं और इसे कुछ देर के लिए बीट करते है बीटिंग हमेशा ये की डायरक्शन में होनी चाहिए ये हमारा बैटर तयार हो गया है अब हम इसे थोड़ी देर के लिए रख देते हैं अब हम इसकी फिलिंग तयार कर लेते हैं इसके लिए हम लेते हैं उबले हुए आलू ये हमने एक खिलो आलू लिये हैं इसमें हम डे प्रेट चम्मच नमस, एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच आमचूर, चोथाई चम्मच गरम मसाला डालकर सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और इसे पकाने के लिए हम एक कढ़ाई में थुड़ा सा तेल गरं करते हैं, एक चमच सौफ और थोड़ी सी हलदी डालते हैं और गैस बन करके ये आलु का मसाला हम इसमें डाल लेते हैं, साथ में धनिया पत्ते डाल कर हम इसे अच्छी धह से मिला लेते हैं. ये हमारा मसाला तयार है, अब हम मिर्च लेकर इसमें मसाला भर लेंगे, और मिर्च पकोड़े फ्राई करने के लिए हम एक कड़ाई में पहले से ही तेल गरम कर लेते हैं, अब बेशन के घूल में ये भरी हुई मिर्च हम डिप करते हैं, और गरम तेल में डाल देते हैं, इस अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो सब्सक्राइब करें जिससे जब भी मैं नई रेसिपी डालूंगी तो वो आपके मेल पर आ जाएगी